ऐसा नामर्द और घटिया आदमी, ऐसा कुत्ता आदमी कि वो एक नौ साल के बच्चे के ऊपर पहलवान बन रहा है। यानी इनको ये दिखाना है देश को, देश में ध्रुवीकरण करने के लिए कि मुस्लिम में कत्ल किया, पर जाति से पीड़ित इस देश का ओबीसी है, जाति की मार पड़ रही है एससी के ऊपर। तो आओ ना, आप कुश्ती रख लो, आप हमारी देख लो, हम तुम्हारे से, हम तुम्हारा कितना बड़ा पहलवान हो। ये कह रहे मटकी नहीं थी, इन्होंने तो हाथरस में भी कहा था कि बलात्कार हुआ ही नहीं। मुस्लिम लड़की से 12 साल की अतीफा से जो 5 दिन तक लगातार बलात्कार हुआ, मैं जो आपको कह रहा हूं ये मनुस्मृति की वापसी होने लग रही है देश में, और इसको हम लोग रोकेंगे, हमें चाहे किसी भी हद तक जाना पड़े, लेकिन इसको हम रोक रोकेंगे।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हिंदुस्तान 24 पर और मैं आप सबके साथ विपिन चौधरी। rajasthan के जालौर की घटना इस समय पूरे देश में चर्चाओं में है और आरोप एक अध्यापक पर है। अध्यापक पर आरोप है कि उसने एक छात्र की इतनी बेरहमी से पिटाई की कि उसके कान की नस फट गई और इलाज के दौरान उसकी मृत्यु हो गई। घटना के बाद लगातार जातिवाद और छुआछूत जैसी सामाजिक बुराइयों की भी चर्चा हो रही है और इस पूरी घटना पर आज बातचीत करने के लिए हमारे साथ पूर्व दर्जा प्राप्त राज्य मंत्री विनोद तेजियान जी मौजूद हैं। विनोद तेजियान जी, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका हिंदुस्तान 24 पर।
धन्यवाद।
और सबसे पहला मेरा आपसे सवाल यही है कि rajasthan में जो घटना घटी है उस पर आपकी प्रतिक्रिया क्या है?
ये जो rajasthan के जालौर की घटना है, ठीक इसी तरह से प्रयागराज के अंदर प्रजापति समाज के एक बच्चे को रंजनी मिश्रा नाम की टीचर ने उसके मुंह में डंडा डाल दिया, केवल इसलिए कि फीस दो दिन लेट हो गई थी। तीसरी घटना rajasthan में ही एक शिक्षिका जो एससी की टीचर है, उसको दस लोगों ने इकट्ठे होकर पेट्रोल डाल करके जिंदा जला दिया। ये तमाम घटनाएं अभी दो तीन साल पहले आपने देखा होगा, हाथरस के अंदर एक वाल्मीकि समाज की लड़की को जिंदा जलाया गया और उसकी जीभ को काटा गया, और पूरी सरकार और इस देश के तमाम जो ये मीडिया जो इन्होंने अपने काम के लिए जो बनाया हुआ मीडिया है, जो प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, और इस पर मुट्ठी भर लोगों का कब्जा है, तो सब लोगों ने ये दिखाया कि ये तो ऐसा हुआ ही नहीं। सीबीआई इनके हाथ में जांच हुई और वो सारे लोग बाद में जेल गए और सारे सबूत वही मिले जो देश का सोशल मीडिया और इस देश के तमाम सामाजिक संगठन जो उठा रहे थे, सच्चाई वही सामने आई कि रेप भी हुआ और हत्या भी हुई। ठीक इसी तरह से ये जो घटना है, ये तमाम घटनाएं धीरे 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 जब 2014 में देश में भारतीय जनता पार्टी की केंद्र सरकार में बहुमत की सरकार बनी और तमाम राज्यों में इनकी सरकारें बनना शुरू हुई, तो 14 के बाद सबसे पहली घटना जम्मू कश्मीर स्टेट के अंदर कठुआ एक शहर पड़ता है, कठुआ के अंदर एक अथीपा नाम की लड़की जो 12 साल की लड़की थी, उसके अंदर मंदिर के अंदर साजी राम शर्मा और उसके चार पांच गुर्गे और जिनकी गिरफ्तारी उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर से भी कुछ लोगों की गिरफ्तारियां हुई थी, और सारे के सारे एक ही समुदाय के लोग थे जो इस देश में घुमा फिरा करके इन सारी घटनाओं के पीछे जो मकसद है वो इस देश में ये लोग मनुस्मृति लाना चाहते हैं। मनुस्मृति को लागू करने से पहले उसकी पुनरावृत्ति कर रहे हैं और उसके लिए प्रैक्टिकल कर रहे हैं, टेस्ट कर रहे हैं कि मनुस्मृति हम इस देश में लागू करना चाहते हैं ये लोग, तो उसके लिए ये टेस्ट चल रहा है, प्रयोगशाला के रूप में ये टेस्ट चल रहा है।
देश को आज़ाद हुए तो 75 साल हो गए हैं, लेकिन क्या आज भी भारतीय जनमानस छुआछूत जैसी सामाजिक बुराई और जातिवाद जैसी जो बड़ी बीमारी है देश में आज भी उनका चलन है?
देखिए, इसका जो सबसे बड़ा कारण है, मैं इसके लिए अपने लोगों को, जो एससी के लोग हैं, जो एसटी के लोग हैं, जो आदिवासी हैं, इस देश में जो सिख हैं, इस देश में जो ईसाई हैं, इस देश में जो मुस्लिम हैं, जितने भी कन्वर्टेड लोग हैं इस देश में, ये सारे के सारे इन लोगों की गलती की वजह से इस देश में ये सब हो रहा है। इनकी अज्ञानता, इनको जानकारी ना होना और इनकी लापरवाही और इकट्ठे होकर के काम ना करना, इसकी वजह से ये मुट्ठी भर लोग इस देश के ऊपर हावी हो रहे हैं। और पिछहत्तर साल तो छोड़िए, अगर आप पिछहत्तर साल से पहले केवल ढाई सौ साल अंग्रेजों के राज को छोड़ दें, जो अकबर से लेकर औरंगजेब तक जो साढ़े छह सौ साल मुगलों ने भारत में राज किया, मुगलों के राज में भी इस देश में मनुस्मृति लागू रही। जो लोग आज देश चला रहे हैं, उस समय मुगलों के राज में भी पर्दे के पीछे नहीं, उनकी बराबर में बैठ करके यही उनके साथ रोटी और बेटी के रिश्ते करते थे और यही उस उनकी सरकार चलाते थे और इन्होंने मनुस्मृति इस देश में लागू करवा रखी थी। मुगलों से पहले इस देश में पेश तमाम जितने भी राजकाज चले, केवल बीच में चंद्रगुप्त मौर्य से लेकर के समुद्रगुप्त मौर्य और हर्षवर्धन, विक्रमादित्य, बिंदुसार, सम्राट अशोक और बृहद्रथ मौर्य, ये दस राजा इस देश में रहे। जब इस देश में समता, स्वतंत्रता, बंधुत्व, भाईचारे पर आधारित समाज और राष्ट्र का निर्माण हुआ और सम्राट अशोक के राज में पूरी दुनिया के पास जितना धन था, भारत को सोने की चिड़िया कहा गया, पूरी दुनिया के पास जितना धन था, अगर पूरी दुनिया के पास सौ रुपए थे तो भारत के पास अकेले के अड़सठ रुपए थे, इसलिए इस देश को सोने की चिड़िया कहा गया। तो उस राजकाज में यह देश पूरी दुनिया में महाशक्ति रहा, सोने की चिड़िया बना और दूध और दही की नदियां इस देश में बही। लेकिन इन लोगों ने सम्राट अशोक के पोते बृहद्रथ मौर्य के साथ धोखा किया, पुष्यमित्र शुंग नाम के ब्राह्मण ने उसके साथ धोखा किया और धोखा करके इस देश में पुष्यमित्र शुंग ने, जो इनके बड़ों ने, इनके बाबा और दादाओं ने हमारे ग्यारहवें राजा ग्यारहवें शंकर को मार करके इस देश में वर्ण व्यवस्था बनाई थी, वही इन लोगों ने लगभग ढाई हजार साल बाद फिर इनका इस देश पर कब्जा हुआ दोबारा, तो इन्होंने जो चार वर्ण थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, तो इन्होंने इन शूद्रों के 6740 टुकड़े कर दिए। पुष्यमित्र शुंग ने इस देश में जाति व्यवस्था का निर्माण किया। कहते हैं मुगलों ने बनाया, अरे मुगलों से पहले जातियां थी, मुगलों का तो अब मुगल तो आया ही भारत में साढ़े आठ सौ साल पहले है, मुगलों का कोई उससे पहले इस देश में जातियां हैं। जितने घनघोर युद्ध हैं, चाहे ये आपका समुद्र मंथन बता रहे हो, चाहे और देव और दैत्यों की लड़ाई बता रहे हो, चाहे एक तरफ राक्षस और एक तरफ देव बता रहे हैं, ये चाहे राक्षस हो या देव हो, और ये आज की तारीख में जिनको बहुजन कहा जा रहा है, ये सारे के सारे नागवंश के लोग हैं। धर्म में चाहे ये कहीं भी हो, ये सारे के सारे एक माँ बाप की औलाद हैं। इन लोगों को इन लोगों ने साढ़े इन विदेशी, चूंकि असली देश की समस्या यह है, इनकी जो, इनका जो डीएनए है, इनकी जो नस्ल है, जो भारत पर राज कर रहे सदियों से, इनकी नस्ल भारतीय नहीं है, ये यहूदी लोग हैं। और यहूदी लोगों ने, जो भारत के लोग हैं, जो नागवंश के लोग हैं, उन नागवंश के लोगों को इन्होंने जाट, गुज्जर, यादव, खटीक, लुहार, तेली, तमोली, चमार, जाटव, तमाम इन्होंने हमें 6740 जातियों में तोड़ा। हर जाति के अंदर छह उपजाति बना करके छियालीस हजार उपजातियां बनाई और फिर इनके सात लाख गोत्र बनाए और इनके अंदर कर्मिक असमानता इन लोगों ने पैदा की और ये धीरे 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 इस देश में के जनता को गुलाम बनाना चाहते हैं। वो तो भला हो इस देश में कि अंग्रेजों के राज में इस देश में ज्योतिबा फूले ने इस बात को समझ लिया कि आज नहीं तो कल अंग्रेज देश छोड़ करके जा सकता है, इसलिए अंग्रेजों के रहते रहते हमें इस, इस देश में अपने लोगों को आज़ाद करवा लेना चाहिए। ज्योतिबा फूले बीमार हुए और ज्योतिबा फूले ने किताब लिखी गुलामगिरी। मैं कहता हूं भारत के हर इंसान को, वो कोई किसी भी जाति का आदमी हो, लेकिन गुलामगिरी को जरूर पढ़ना चाहिए। गुलामगिरी को बाबा साहब ने सत्रह साल की उम्र में पढ़ा और पढ़ने के बाद तुरंत आंदोलन खड़ा कर दिया। और उस आंदोलन की बदौलत जब अंग्रेज इस देश से गए तो बाबा साहब अंग्रेजों के सामने खड़े हो गए। क्योंकि गांधी, नेहरू ये कितना ही इनको महान बना लें, सरकारें उनका नाम उनको प्रसिद्ध करना चाहती है, सरकार उनके नाम पर सारा काम करती है, लेकिन इस देश की जनता के दिल और दिमाग में बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर है। सरकार कभी बाबा साहब को आगे नहीं रखना चाहती, सरकार तो गांधी को आगे रखना चाहती है, नेहरू को आगे रखना चाहती है, लेकिन इस देश की जनता बाबा साहब से और सारी दुनिया बाबा साहब से भी लगाव करती है। तो बाबा साहब की चूंकि बाबा गांधी जो थे वो मैट्रिक बैरिस्टर थे। मैट्रिक बैरिस्टर का मतलब आप समझते हैं दसवीं पास वकील। और उस समय के जितने नेता थे, बाबा साहब अकेले, अंग्रेज खुद इस बात को मानते थे कि डॉक्टर अंबेडकर अकेला ही पाँच सौ वकीलों के बराबर है। इसलिए बाबा साहब के साथ उनके साथी थे सर छोटू राम नाम के जाट। आज के जो हमारे जाट भाई हैं वो इस बात को नहीं समझ रहे, वो अपने बड़ों के आंदोलन में शामिल नहीं हो रहे, वो गुमराह हो रहे हैं। तो उस समय के जाटों के सबसे बड़े नेता थे, उनका नाम था सर छोटू राम।
सर छोटू राम बाबा साहब की टीम में थे और बाबा साहब से पहले बाबा साहब के गुरु ज्योतिबा फुले इस आंदोलन को चला रहे थे। छत्रपति शिवाजी महाराज, जिसने मुगलों की ताकत को तलवारों से तोल दिया था, उसके पोते साहू महाराज, वो बाबा साहब को आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे। बैरिस्टर जोगेंद्र नाथ मंडल, जिन्होंने जब देश का विभाजन इन गद्दारों ने कर दिया तो पाकिस्तान का संविधान लिखने का काम बैरिस्टर जोगेंद्र नाथ मंडल ने किया। मौलाना शौकत अली, अगर इस देश में ये पांच छह लोग ना होते तो इस देश की जनता को अंग्रेजों के जाने के बाद भी कोई अधिकार नहीं मिलना था। इन छह लोगों की जिद और इन लोग इन छह लोगों की मेहनत की बदौलत इस देश के अंदर संविधान आया। उस संविधान के अंदर हम लोगों को जो साढ़े छह हजार जातियों में जब पुष्यमित्र शुंग नाम के ब्राह्मण ने भारत को बांट दिया था, तो बाबा साहब को जब मौका मिला तो बाबा साहब ने तीन सौ निन्यानवे जो सदस्य थे, जो संविधान सभा थी, उस सबको समझा करके साढ़े छह हजार टुकड़ों में बटे हुए भारत को पांच वर्गों में जोड़ने का काम किया। एक का नाम फॉरवर्ड रखा, एक का नाम बैकवर्ड रखा। बैकवर्ड में से एससी निकला, बैकवर्ड में से एसटी निकला, बैकवर्ड में से कन्वर्टेड माइनॉरिटी निकला। इस तरह से कुल मिलाकर के बाबा साहब ने पांच समूह बनाए और सबकी अलग-अलग हिस्सेदारी लिखी। उस हिस्सेदारी की बदौलत आज हम लोग तरक्की करने लगे, आज हम लोग आगे बढ़ने लगे। तो इनको ये लग रहा है अगर ये इसी रफ्तार से आगे बढ़ेंगे तो कल अपना देश अपने हाथ में ले सकते हैं। इसलिए ये अपनी सरकार ला करके और ये ये चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी संविधान को खत्म करके भारत में मनुस्मृति लागू कर दी जाए और जितनी ये जुल्म जाए थी, जितने बलात्कार, जितना भी अन्याय और अत्याचार देश में हो रहा है, ये सारा का सारा ये प्रयोग के तौर पर देख रहे हैं कि हम लोग क्या करेंगे।
कुछ लोग तो कह रहे हैं कि इस पूरी घटना पर राजनीति हो रही है, स्वर्ण की बात हो रही है, दलित की बात हो रही है, लोगों को जातिवाद में बांटा जा रहा है।
देखिए, जो पीड़ित होता है, जाति से पीड़ित ब्राह्मण नहीं है, जाति से पीड़ित इस देश का ओबीसी है। जाति की मार पड़ रही है एससी के ऊपर, जाति की मार पड़ रही है आदिवासियों के ऊपर, जाति की मार पड़ रही है चूंकि हम एक मां बाप की औलाद और नागवंश के हम सारे लोग, और हमें इन्होंने साढ़े छह हजार जातियों में तोड़ करके कमजोर किया है। तो हम लोगों को तो जाति व्यवस्था की बदौलत सत्यानाश हमारा हो रहा है, हमारा नुकसान हो रहा है। तो जिस व्यक्ति का जिस काम से नुकसान होता है वो उसको बढ़ावा नहीं दे सकता। जाति व्यवस्था और भेदभाव को इन्होंने, इनके बड़ों ने इसका निर्माण किया और यही इस देश में भेदभाव फैलाते हैं, यही इस देश में जाति फैला करके, जाति भेदभाव फैला करके ही तो इस देश में ये लोग राज कर रहे हैं। और जहां तक इस घटना के ऊपर लेकर के, तो न्याय के लिए तो लोगों को तो लोग खड़े तो होंगे ही। इसमें कौन सा जातिवाद फैल गया? अगर किसी के नौ साल के बच्चे को, क्या आपने वीडियो नहीं देखा? मैं आपको वीडियो दिखा देता हूं।
जो ये कह रहे कि गड़ा नहीं है, अरे गड़ा नहीं है तो आप जरा अपने टीचर को तो देख लो, उस पहलवान को। मैं तो कहूँगा ऐसा नामर्द और घटिया आदमी, ऐसा कुत्ता आदमी कि वो एक नौ साल के बच्चे के ऊपर पहलवान बन रहा है। अगर इतना ही दम है, इतना हमारे साथ में आ जाओ आप, अगर नहीं काम चल रहा हो तो आओ ना, आप कुश्ती रख लो, आप हमारी देख लो, हम तुम्हारे से, हम तुम्हारा कितना बड़ा पहलवान हो। लेकिन ये सारा का सारा इसलिए चल रहा है, आप नौ साल के हमारे बच्चों को इस तरह से मार रहे हो जैसे आप दुश्मन के साथ व्यवहार कर रहे हो। आपने वीडियो तो देखा होगा, आप वीडियो देख लीजिएगा किस तरह से उसको पीटा जा रहा है बच्चे को। ये दो बच्चों की लड़ाई नहीं थी, ये प्रयोगशाला है। निश्चित रूप से वो टीचर आरएसएस का है और प्लानिंग करके इस बच्चे के साथ में ये सारा हुआ है। क्योंकि पढ़ाई की बदौलत आज हम इनकी बदमाशी समझने लगे, इसलिए ये हमारे बच्चों को स्कूलों से डरा करके वापस करना चाहते हैं, ताकि हम लोग पढ़ाइयों की तरफ ना जाएं।
अब जो बात निकलकर सामने आ रही है, आपने भी उसका जिक्र किया है, वहाँ पर तो मटकी थी ही नहीं, इस प्रकार की चर्चाएं हैं।
देखिए, ये लोग बहरूपीय लोग हैं, ये लोग इतने खतरनाक लोग हैं कि ये, और दूसरा एक सिद्धांत है कि जिसके हाथ में व्यवस्था होती है वो नेक आदमी को बदमाश दिखा सकता है और बदमाश को नेक दिखा सकता है। भारत की व्यवस्था इनके हाथ में है, सत्ता नहीं। सत्ता हो तो पांच साल में बदल सकती है। भारत की पूरी व्यवस्था पे इनका कब्जा है, मीडिया पे टोटल हंड्रेड परसेंट इनका कब्जा है। और जो न्यायपालिका है, न्यायपालिका में छह सौ अट्ठारह जज है, बयासी, पांच सौ बयासी जज एक ही बिरादरी के इस देश में बैठे हुए, तो कहां न्याय हो रहा है लोगों के साथ में। दूसरा, कार्यपालिका, कार्यपालिका के अंदर क्लास वन के इक्यावन परसेंट अफसर एक ही बिरादरी के हैं। ओबीसी के अफसर बावन परसेंट होने चाहिए, ओबीसी के अफसर साढ़े चार परसेंट है। एससी के अफसर तीस परसेंट होने चाहिए, उनके अफसर छह परसेंट है। तो कार्यपालिका इनके कब्जे में हो गई। और रही विधायिका, तो विधायिका में पार्टियां इस देश में सारी इनकी है और ये ढाई सौ से ज्यादा एमपी हर बार एक ही बिरादरी के देश में जीत करके जाते हैं, सभी पार्टियों से मिला करके। तो देश की व्यवस्था पर इनका कब्जा है। इसलिए ये कह रहे मटकी नहीं थी, इन्होंने तो हाथरस में भी कहा था कि बलात्कार हुआ ही नहीं, लड़की का मर्डर हुआ नहीं, इन्हीं की सीबीआई है, उसी ने जांच करके रिपोर्ट दी और उसके बाद वो लोग जेल गए। इन्होंने तो कठुआ में भी कहा था, जो मुस्लिम लड़की से बारह साल की अथीपा से जो पांच दिन तक लगातार बलात्कार हुआ और फिर उसके सर में पत्थर मार करके उसको डाल दिया गया, इन्होंने तो उसमें भी कहा था कि मंदिर का पुजारी है साजी राम शर्मा, वो तो ऐसा कर ही नहीं सकता। आरएसएस के सारे लोग सड़कों पे थे कि ये तो ऐसा कर ही नहीं सकते, वो लोग जेल भी गए। हम्म? बिल्किस बानो का आपने गुजरात का मामला देख के ग्यारह लोगों ने बलात्कार किया और कितनी बेशर्मी की हदें पार हो रही है कि बलात्कार जैसे मामलों में भी, जघन्य मामलों में भी उन लोगों को कमेटियां बना बना करके छोड़ने का काम चल रहा है। तो मैं जो आपको कह रहा हूं, ये मनुस्मृति की वापसी होने लग रही है देश में, और इसको हम सब लोगों को मिलकर के इसको रोकना होगा और इसको हम लोग रोकेंगे। हमें चाहे किसी भी हद तक जाना पड़े, लेकिन इसको हम रोक रोकेंगे, क्योंकि ये देश को बर्बाद करना चाहते हैं, हम अपने देश को बर्बाद नहीं होने देंगे।
समाज के एक व्यक्ति ने गलती की तो फिर पूरी बिरादरी को टारगेट क्यों?
देखिए, ऐसा है, मैंने तो समाज का नाम ही नहीं लिया, हमारा कोई आदमी आप बताइएगा किसने किसी बैनर पर आपने देखा हो कि एक समाज को टारगेट कर रहे हैं। हम एक संगठन की बात कर रहे हैं, वो जो संगठन है वो इसका सारा करता धरता वो संगठन है, वो सारा करवा रहा है। अभी आप बताइए कि जो इस rajasthan की इस घटना से पहले एक महीना पहले भी एक लड़के का सर उतारा गया और जब जांच पड़ताल हुई तो पता लगा कि सर उतारने वाले दो सवर्ण मुस्लिम थे और बीजेपी के कार्यकर्ता थे। तो क्या सारे देश को यह बात समझ में नहीं आनी चाहिए कि जिस कोली, वो भी एससी था जिसको पिछली बार मारा गया, कोली हमारे यहाँ ओबीसी में आता है, rajasthan में वही कोली एससी में आता है, तो पिछली बार भी इनको मारा। देख दिखा रहे हैं मुस्लिम है, जबकि मारने वाला उन्हीं का आदमी है, वो धर्म बदल करके उधर बैठा हुआ है। ठीक है ना। आपने देखा हुआ हिंदू महासभा का राष्ट्रीय अध्यक्ष कमलेश तिवारी, उसका भी सर इसी तरह से उसमें लखनऊ में कत्ल किया गया था और वो जो पकड़े गए थे, जो आए थे, वो गुजरात से आए थे उसको मारने वाले, और वो कौन थे? वो हाई कास्ट मुस्लिम थे दोनों के दोनों। तो इनका आपस में पैक्ट रहता है, यानी इनको ये दिखाना है देश को, देश में ध्रुवीकरण करने के लिए कि मुस्लिम ने कत्ल किया, पर ये बात सोचने की जरूरत है कि जो मुस्लिम वो जघन्य ये काम कर रहा है वो इनका आदमी होता है, वही आदमी इनका होता है। दूसरा, अभी आप देखिए रिलायंस के मुकेश अंबानी को धमकी दी जाती है, अफजल बनकर के विभू कौशिक नाम का आदमी उसको धमकी दे रहा है, अफजल बनकर के। और अफजल, अब दुनिया तो सारा देश तो ये देखेगा कि मुसलमान धमकी दे रहा है, जबकि धमकी देने वाला विष्णु विभू कौशिक है। ठीक इसी तरह से कन्नौज के अंदर अभी एक मंदिर के अंदर गाय का मीट रखवाया जाता है और मीट को रखवाने वाला जो असली पर्दे के पीछे है वो चंचल तिवारी है, चंचल त्रिपाठी है, चंचल त्रिपाठी। तो यहां सारा खेल इसी तरह से चलता है, करने वाला पर्दे के पीछे कोई और है, लेकिन वो धर्म का ठेकेदार बनकर के पीछे पर्दे के छिपा हुआ है, कर कोई और रहा है, सजा यहां किसी और को मिल रही है।
चलिए, तो rajasthan के जालौर की घटना पर पूर्व राज्य मंत्री विनोद तेजियान ने अपनी तीखी प्रतिक्रिया व्यक्त करने का काम किया है। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक बने रहिए Hindustan 24 के साथ। नमस्कार।